नमस्कार, आप देख रहे हैं मार्केट टाइम्स टीवी और मैं हूँ आपके साथ नमन मटके। यदि हम बात करें तो मध्य प्रदेश में अब जो प्याज की आवक है वो लगातार तेज हो चली है और अलग अलग राज्यों से जो प्याज है वो मध्य प्रदेश की इंदौर जो मंडी है वहाँ पर आ रहा है। चूँकि यदि बात करें तो नई प्याज अब आ गई है और नई प्याज आने के बाद लगातार जो प्याज की डिमांड है वो भी निरंतर बढ़ रही है। आलू और प्याज के बड़े व्यापारी हैं अजय गर्ग, वो हमारे साथ जुड़े हैं, उनके पास सीधे चलते हैं और जानते हैं क्या कुछ स्थिति प्याज के व्यापार को लेकर के अब की बार जताई जा रही है और किस तरह की प्याज की स्थिति जो है वो मार्केट में देखने मिल रही है। अजय जी, बहुत स्वागत है। सबसे पहला सवाल मेरा यही है आपसे कि प्याज की यदि हम बात करें तो अक्सर प्याज जो है वो लगातार उच्चतम स्तर के दाम को जो है छूता है। अब की बार क्या संभावना जताई जा रही है, किस तरह की हमारे पास आवक है और क्या कुछ दाम आज प्याज के रहे?
आज आवक जो है प्याज की पचास से साठ हज़ार कट्टे की आवक है और आज बिका है चौदह रुपये से सत्रह रुपये प्याज बिका है, चौदह सौ रुपये से सत्रह सौ रुपये कुंटल, जो ऑलरेडी बहुत टाइट बाजार है इस समय के अनुसार। इस समय नॉर्मली रेट चलते हैं हज़ार से बारह सौ रुपये, जो फिलहाल चौदह सौ से सत्रह सौ चल रहा है। और प्याज भी इस साल ट्वेंटी से थर्टी परसेंट क्रॉप कम है मौसम की वजह से, तो आगे प्याज में पचास रुपये किलो तक पहुँचने की संभावना जताई जा रही है।
और ये जो समय है नई प्याज आने का समय रहता है, हमारे पास कहाँ कहाँ से प्याज आती है और किस तरह से हम जो है डिमांड पूरी करते हैं?
यहाँ एक तो सबसे पहले लोकल प्याज आ रही है, बाकी महाराष्ट्र से, खंडवा साइड से आ रही है, राजपुर साइड से आ रही है, सभी दूर से प्याजों की इनकम हो रही है।
यदि बात करें तो प्याज महत्वपूर्ण फसल है, ये वो फसल है जिसे जो अधिकतर दाम होने पर जो है आम जनमानस को काफ़ी इफेक्ट करती है। दाम हमने प्याज के कभी सौ रुपये किलो भी देखे, कभी उससे ऊपर भी देखे। इस बार क्या संभावनाएँ हैं, क्या इस तरह के दाम जा सकते हैं, किस तरह की जो है परिस्थितियां अभी हम देख रहे हैं?
अभी हाल फिलहाल क्या है, गवर्नमेंट ने export बंद कर रखा है, इसके कारण जो क्रॉप है वो इंडिया की इंडिया में ही चल रहा है। अगर गवर्नमेंट export खोलती है तो बहुत अच्छे किसानों को बहुत अच्छे रेट्स मिलेंगे।
यदि हम बात करें तो यदि export खुलता है तो फिर उसका असर देश में भी देखने मिलेगा, फिर यहाँ पर हो सकता है दाम बढ़ जाएं। तो यदि export खुलता है तो उस स्थिति में हम दाम यहाँ पर कितने देख पा रहे हैं?
देखिए, export खुलेगा तो प्याज पचास रुपये तक बिकेगा, नहीं तो बीस से पच्चीस रुपये बिकता रहेगा। पर किसानों के फायदे में गवर्नमेंट को export खोलना चाहिए, जो किसान को अधिक से अधिक मूल्य मिले।
यदि हम बात करें तो अभी आप जिस तरह से बता रहे हैं पचास रुपए तक दाम पहुँच जाएगा, तो आने वाले समय में तो फिर स्थितियाँ और विकट हो जाएँगी, फिर हो सकता है प्याज का दाम सौ रुपए तक भी चले जाए, ऐसी भी कोई संभावना?
हो सकता है बिल्कुल, अगर नेक्स्ट क्रॉप खराब होता है, कुछ भी होता है तो सौ रुपये तक भी और पहुंची है पहले भी, और लास्ट ईयर भी साठ सत्तर रुपये किलो बिका था प्याज, कोई बड़ी बात नहीं है। जब सभी फसलें ही पचास रुपये किलो से कोई भी सब्जी कम नहीं मिल रहा है तो प्याज के ऊपर ही बैंड क्यों लगाना, प्याज के किसान ही क्यों नुकसान में जाए।
और डेफिनेटली यदि हम बात करें तो प्याज की आवक हमारे पास कहाँ कहाँ से होती है, कौन कौन से राज्यों से हमारे पास प्याज आता है, कौन कौन सी क्वालिटी का प्याज हमारे पास आता
मेनली हमारा लोकल प्याज होता है और दूसरा हमारा महाराष्ट्र से प्याज आता है।
यदि हम जी।
क्वालिटी के अंदर तो एक ही क्वालिटी होती है, वही क्वालिटी आती है सभी दूर से प्याज की।
प्याज की। यदि हम बात करें तो आने वाले समय में आवक बढ़ेगी अब धीरे धीरे, चूंकि प्याज आने का समय है, ये स्टार्टिंग जो है दौर होता है, इसमें लोग प्याज लेकर के स्टॉक भी रख लेते हैं ताकि दाम जब बढ़ते हैं तो वो उसको स्टेबल कर लेते हैं। तो ऐसी स्थिति में इस तरह का प्याज हमारे पास कब तक आ जाएगा मंडी में स्टोर करने लायक?
स्टोर करने लायक माल चालू हो गया है और मंडी में 50 परसेंट माल स्टॉक में ही जा रहा है इस समय, इसी कारण तेजी बना हुआ है।
यदि मान लीजिए प्याज का दाम आने वाले समय में कम होता है या इस तरह की कोई स्थिति बनती है तो व्यापारी को इसमें कितना नुकसान होगा और किसान को कितना नुकसान उठाना पड़ सकता
फिलहाल तो कोई संभावना नहीं लग रही है कि प्याज में मद्दी जाए, प्याज में तो तेजी की ही संभावना है पूरे हंड्रेड परसेंट।
है? आने वाले समय में शादी ब्याह का सीजन है, त्योहारी सीजन शुरू हो जाएगा, तब भी हमको दाम जो है वो
बढ़े हुए ही मिलेंगे आपको प्याज तो, तो केवल तो स्टॉक में जा रहा है। अब तो सीजन चालू हुआ है प्याज का, अब तो आठ नौ महीने कंटिन्यू आपको यही प्याज लेना पड़ेगा स्टॉक वाला।
और डेफिनेटली तो देखिए अजय जी थे प्याज के व्यापारी हैं, जिनका स्पष्ट तौर पर कहना है कि अभी प्याज के जो दाम है वो अपने उच्चतम स्तर पे हैं, आने वाले समय में हो सकता है जैसे जैसे export बढ़ जाए तो दाम और बढ़ने की संभावनाएं हैं। चूंकि अभी कुछ दिनों तक प्याज के दाम जो है वो स्टेबल रहने की संभावना अजय जी जता रहे हैं। इंदौर के चौथराम मंडी से नमन मटके।